वाले आईटीआई एंट्रेंस एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को आप लोग बिना स्किप के ही शुरू से लेकर अंत तक देखते रहिए और चैनल को अभी तो सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में जो आपका बेल आइकन है उसको भी आप लोग प्रेस कर लीजिए ऐसे ही और वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग आज के इस वीडियो को। तो आज का यहाँ पर आपका फर्स्ट क्वेश्चन है कि पुच्छल तारों की पूंछ किस ओर हमेशा इंगित करता है। जो आपका पुच्छल तारों की जो पूंछ है वो हमेशा सूर्य से दूर की ओर इंगित करता है। तो क्वेश्चन नंबर एक का राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके आने वाले आईटीआई एंट्रेंस एग्जाम के लिए। तो इस क्वेश्चन को आप लोग सही से याद कर लीजिए। उसके बाद ये अगला क्वेश्चन, और इसमें आपका बोला जा रहा है कि ग्रीन हाउस प्रभाव उत्पन्न करने में निम्न गैसों में से मुख्यतः कौन सी गैस उत्तरदायी है। तो क्वेश्चन नंबर दो का राइट आंसर आपका ऑप्शन बी ए हो जाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड। कार्बन डाइऑक्साइड यानी सी ओ टू। तो क्वेश्चन नंबर दो का राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। उसके बाद ये अगला क्वेश्चन, और इसमें आपका बोला जा रहा है कि यहाँ पर आपका निबंध हो गया, निमन होगा कि निम्न गैसों में किसकी परत सूर्य की नुकसानदायक पराबैंगनी विकिरण का अवशोषण करती है। तो क्वेश्चन नंबर तीन का राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ओजोन। उसके बाद ये अगला क्वेश्चन, और इसमें आपका बोला जा रहा है कि निम्न में किसका न्यूनतम भेदन क्षमता है। निम्न में किसका न्यूनतम भेदन क्षमता है। तो क्वेश्चन नंबर चार का जो है राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ये हो जाएगा अल्फा कण। इस वीडियो को आप लोग बिना स्किप के ही शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखते रहिए, क्योंकि ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है वो आपके आने वाले आईटीआई एंट्रेंस एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो को आप लोग पूरा देख लेते हैं तो आपको आईटीआई में दो मार्क्स पक्के मिल जाएंगे इस वीडियो की मदद से। तो वीडियो को लोग बिना स्किप के ही शुरू से लेकर अंत तक देखते रहिए। उसके बाद ये अगला क्वेश्चन, और क्वेश्चन नंबर पाँच आपका है कि निम्न में से तारे को चुनिए। निम्न में से आपका कौन तारा है? पहला ऑप्शन में आपका है सूर्य, दूसरा में आपका मरकरी, तीसरा में आपका प्लूटो है और चौथा में आपका है शुक्र। तो क्वेश्चन नंबर पाँच का राइट आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा सूर्य। उसके बाद ये अगला क्वेश्चन, और इसमें आपका बोला जा रहा है कि आँख किन रंगों के बीच अधिकतम संवेदनशील होता है। आँख किन रंगों के बीच अधिकतम संवेदनशील होता है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ये हो जाएगा लाल और हरा रंग के बीच। उसके बाद ये अगला क्वेश्चन, और इसमें आपका बोला जा रहा है कि राशि मापने के निर्देश को क्या कहते हैं। राशि मापने के निर्देश को क्या कहते हैं? मात्रक कहते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सात का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी हो जाएगा। ये क्वेश्चन जो आपका क्लास नाइन से लिया गया क्वेश्चन है। तो क्लास नाइन का जो आपका physics है उसको आप लोग सही से पढ़ लीजिए, वहाँ से काफ़ी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपको आईटीआई प्रवेश परीक्षा में पूछे जाते हैं। उसके बाद ये अगला क्वेश्चन, और अगला क्वेश्चन में आपका पूछा जा रहा है कि लंबाई का एसआई मात्रक क्या होता है। जो आपका लंबाई है उसका एसआई मात्रक क्या होता है? तो मीटर होता है। लंबाई का एसआई मात्रक क्या होता है? मीटर होता है। तो क्वेश्चन नंबर आठ का राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। उसके बाद ये अगला क्वेश्चन, और इसमें आपका बोला जा रहा है कि पदार्थ के परिमाण का एसआई मात्रक क्या होता है। तो पदार्थ के परिमाण का जो एसआई मात्रक है वो आपका कैंडला होता है। तो क्वेश्चन नंबर नौ का राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। उसके बाद ये अगला क्वेश्चन, और अगला क्वेश्चन में आपका बोला जा रहा है कि निम्न में कौन आपका सदिश राशि है। निम्न में कौन आपका सदिश राशि है? तो पहला में आपका है वेग, या फिर विस्थापन, या फिर बल, या फिर द्रव्यमान। तो क्वेश्चन नंबर दस का राइट आंसर यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन डी हो जाएगा द्रव्यमान।
उसके बाद ये अगला क्वेश्चन, और इसमें आपका बोला जा रहा है कि निम्न में कौन आपका सदिश राशि है, निम्न में कौन आपका सदिश राशि है। तो क्वेश्चन नंबर 11 का राइट आंसर क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। त्वरण जो है यहाँ पर आपका एक प्रकार का सदिश राशि है। तो क्वेश्चन नंबर 11 का राइट आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा। उसके बाद ये अगला क्वेश्चन, और अगला क्वेश्चन में आपका बोला जा रहा है कि दूरी किस प्रकार का राशि है, दूरी आपका किस प्रकार की राशि है, अदिश राशि है, सदिश राशि या फिर अदिश राशि या फिर सदिश और अदिश राशि दोनों, या ऑप्शन डी में आपका है इनमें सभी। तो क्वेश्चन नंबर बारह का राइट आंसर यहाँ पे जो है ऑप्शन आपका बी हो सही हो जाएगा। दूरी जो है एक प्रकार का अदिश राशि है। उसके बाद ये अगला क्वेश्चन, और इसमें आपका बोला जा रहा है कि वेग का एसआई मात्रक क्या होगा। वेग जो है उसका एसआई मात्रक क्या होता है? तो वेग का एसआई मात्रक आपका मीटर पर सेकेंड होता है। तो क्वेश्चन नंबर तेरह का राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। उसके बाद ये अगला क्वेश्चन, और इसमें आपका बोला जा रहा है कि रेखीय चाल बराबर क्या होता है। रेखीय चाल बराबर क्या होता है? तो रेखीय चाल बराबर आपका कोणीय चाल गुना त्रिज्या होता है। तो क्वेश्चन नंबर चौदह का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए हो जाएगा। उसके बाद ये अगला क्वेश्चन, और अगला क्वेश्चन में बोला जा रहा है कि कार्य का ऐसा मात्रक क्या होता है। तो कार्य का ऐसा मात्रक क्या होता है? तो कार्य का ऐसा मात्रक क्या होता है? जूल होता है। तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। उसके बाद ये अगला क्वेश्चन, और अगला क्वेश्चन में बोला जा रहा है कि एक वाट घंटा बराबर क्या होता है। एक वाट घंटा बराबर क्या होता है? यानी वन के डब्ल्यू एच, आपको ऐसा भी रह सकता है कि वन के डब्ल्यू एच बराबर कितना होता है? तो वन के डब्ल्यू एच बराबर कितना होता है? तो छत्तीस सौ जूल होता है। तो क्वेश्चन नंबर सोलह का राइट आंसर क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। उसके बाद ये अगला क्वेश्चन, और अगला क्वेश्चन आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपको आईटीआई में पूछा गया क्वेश्चन है। क्वेश्चन है कि W comma K W comma M W किसका मात्रक है। हमें इसका मात्रक बताना होगा, ऐसा ही मात्रक को नहीं पूछा है। तो इसका जो मात्रक है वो आपका शक्ति का मात्रक है। तो क्वेश्चन नंबर सत्रह का आंसर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन सी हो जाएगा। उसके बाद ये अगला क्वेश्चन, और अगला क्वेश्चन में बोला जा रहा है कि W S comma W H comma K W H किसका मात्रक है। तो क्वेश्चन नंबर अठारह का राइट आंसर यहाँ पर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, ऊर्जा कार्य। तो क्वेश्चन नंबर अठारह का राइट आंसर क्या होगा? तो ऑप्शन बी हो जाएगा, ऊर्जा। उसके बाद ये अगला क्वेश्चन, और अगला क्वेश्चन में आपका बोला जा रहा है कि घनत्व बराबर क्या होता है। घनत्व बराबर क्या होता है? तो घनत्व बराबर आपका द्रव्यमान बटा आयतन होता है। तो क्वेश्चन नंबर उन्नीस का राइट आंसर क्या होगा? तो ऑप्शन ए हो जाएगा। उसके बाद ये अगला क्वेश्चन, और अगला क्वेश्चन में आपका बोला जा रहा है कि चाल बराबर क्या होगा। चाल बराबर क्या होता है? तो चाल बराबर आपका दूरी बटा समय होता है। तो क्वेश्चन नंबर बीस का राइट आंसर आपको क्या होगा? ऑप्शन बी हो जाएगा। तो ये था आज का काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके आने वाले आईटीआई एंट्रेंस एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आपको अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को।